Hello friend, welcome to my channel. मैं सभी दिनों की तरह आपके लिए बहुत ही टेस्टी और बहुत ही स्वादिष्ट रेसिपी लेकर आया हूँ, कच्चे आम की चटनी। कच्चे आम का चटनी कैसे बनाएंगे आज हम, आप लोग बहुत तरह का रेसिपी अपनाए होंगे, लेकिन आज हम देखेंगे बहुत ही टेस्टी रेस्टोरेंट स्टाइल कैसे बनाते हैं कच्चे आम का चटनी। घर पे बनाना नहीं भूलिएगा। तो चलिए आज हम स्टार्ट करते हैं रेसिपी। तो ये देखिए, सबसे पहले फ्रेंड हमने कुछ मिंट का लीफ मतलब पुदीना पत्ता, सरसों का तेल, नमक और साथ में थोड़ा मूंगफली मतलब पीनट्स यूज करने वाले हैं, ग्रीन चिली और ये देखिए आम मतलब मैंगो, कच्चा मैंगो है मतलब कच्चा आम। वाह क्या टेस्टी लगता है चटनी। साथ में कुछ जिंजर का स्लाइस यूज करने वाला हूँ, थोड़ा सा गार्लिक छिला हुआ बस। और अब देखिए मिनटों में बनेगा आपका सामने बहुत ही टेस्टी रेसिपी। एक बार घर पे ट्राई करना नहीं भूलिएगा, क्योंकि आप लोग बनाते तो होंगे लेकिन ये रेसिपी बना के देखिए, आप हमको गाली नहीं दीजिएगा बल्कि हमको कमेंट करके बोलिएगा शेफ आपका रेसिपी बहुत ही ज़बरदस्त है, बोलना नहीं भूलिएगा, है ना। तो चलिए ये देखिए हमने आम छिल के मिक्सर ग्राइंडर में डाल दिया और धुलाई करके। उसका बाद जो है हम इसमें ग्रीन चिली इसमें फाइव पीसेस ऐड किया हूँ और थोड़ा सा अदरक का स्लाइस जिंजर का दो पीस ऐड किया हूँ। साथ में हमने गार्लिक ले लिया हूँ चार पांच पीस छिला हुआ। और इसका साथ हम ऐड करने वाले फ्रेंड आपका सामने देखिए मिंट का लीफ मतलब पुदीना का पत्ता। वाह बहुत ही टेस्टी लगता है मैंगो के साथ, क्या फ्लेवर मिलता है। हमने बना के खाए, बहुत ही टेस्टी लगा। तो आप बनाना नहीं भूलिएगा। थोड़ा सा नमक ज़रूर ऐड कर लीजिएगा, है ना फ्रेंड, और थोड़ा सा सरसों का तेल, क्योंकि इसका जो फ्लेवर है बहुत ही ज़बरदस्त है, कच्ची घनी का तेल। और ये देखिए पीनट्स, चाहे तो आप छिलका हटा के भी कर सकते हैं और छिलका के साथ भी पीस सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं, लेकिन पानी में भिगो लीजिएगा अच्छा तरीका से। ये देखिए फ्रेंड चटनी का कलर कितना अच्छा लग रहा है, जितना अच्छा लग रहा है देखने में उतना ही ज़्यादा टेस्टी है, है ना फ्रेंड। तो आप लोग घर पे बना के खाना नहीं भूलिएगा और एक ज़रूरी सोचना, कमेंट करना नहीं भूलिएगा, है ना। लाइक तो ज़रूर कीजिएगा, अगर वीडियो अच्छा लगा तो शेयर करना भी नहीं भूलिएगा और bell icon ज़रूर दबाइए। आज के लिए thank you, कल फिर मिलेंगे इसी समय। Bye bye.